नमस्कार आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूँ आपके साथ परवीन शेक इस वक्त की बड़ी खबर जो आ रही है वो सुप्रिम कोट से आ रही है कॉलकत्ता रेपकार्ण में सुनवाई हुई है और क्या कुछ हुआ है कोट पर इसमें जादा जानकारी के लिए हम सुप्रिम कोट वार एसोसियेशन के प्रेसिडेंट भी हैं तो यह पूरे मामले में इन लोगों का जो सबसे बड़ा उद्देश रहा यही रहा कि कैसे कोलकता के अंदर या पूरे पश्चिम बंगाल के अंदर प्रोटेस्ट को रुकवाया जा सके हैं सुप्रिम कोट में दलीले दी जा रही है कि देखिए डॉक्टर खासकर जुनियर डॉक्टर जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं और जो हॉस्पीटल में नहीं जा रहे हैं उससे बड़ी समस्या हो रही है बीस से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई इसके कारण क्योंकि उनका इलाज नहीं हो पाया ज़्यादा तर लोग बाहर में इलाज करवा रहे हैं सरकारी अस्पताल में डॉक्टर नहीं दिखाई पड़ रहे हैं कुछ सिनियर डॉक्टर तो वहां काम कर रहे हैं लेकिन जुनियर डॉक्टर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सरकार जब उनके खिलाप कारवाई करती है औ इसके पीछे कोई बड़ा मकसद है कहने का मतलब इनका था कि सुप्रिम कोट को कन्विंज कर दें कि ये प्रोटेस्ट केबल इस रेप मडर कांड के खिलाप नहीं है बलकि ये प्रोटेस्ट है जो पश्चिम बंगाल में तकता पलट की तैयारी है ममता बनर जी के खिलाप प्रोटेस्ट है और वहाँ सरकार को आस्थिर करने की कोशिश की जा रही है इसी के साथ इन्होंने जितनी दलीले दी वो दलील का मतलब यही था लवो लुबाब यही था कि किसी तरीके से सुप्रिम कोट से ये आदेश मिले कि इन सब को ड्यूटी प महाल हो सरकारी करमचारियों के खिलाप डॉक्टरों के खिलाप खास कर जुनिया डॉक्टर के खिलाप जो अभी अपने केरियर की सुरुआत किये हैं इन्हें नयाय के लिए लड़ने से रोका जाए और जब प्रोटेस्ट खत्म हो जाएगा जब धम की काम आ जाएगी तो अमता बनर जी की कूर्सी सुरक्षित हो जाएगी ये सुप्रिम कोट में इनका प्राइम मोटिव था लेकिन जैसे सुनवाई हुई और कपिल सिबल ने जब बात करने शुरू की तो इनसे जेवी पारदीबाला ने पूछा कि कितने सरकारी अस्पताल है पश्चिम बंगाल में जो कुछ मौत हुई है उसमें सिर्फ सरकारी अस्पताल के जो जुनियर डॉक्टर सिनियर डॉक्टर प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनके प्रोटेस्ट के कारण उनके ड्यूटी पर न जाने के कारण है तो आप बताईए कि कितने अस्पताल है पश्चिम बंगाल के अंदर जहां पर बेहतर इलाज होता है उन्होंने कहा कि मुझे पता नहीं है अभी ये आकड़े हमारे पास नहीं है कि कितने वहाँ पर हॉस्पीटल हैं लेकिन खुद जेवी पार दिबाला ने कहा 737, 738 आप इसके आज़ पास के आकड़े बताएए क्या पश्चिम बंगाल जैसे स्टेट में साथ साहे साथ सो हॉस्पीटल जो सरकारी है उसके डॉक्टर अगर प्रोटेस्ट कर रहे हैं और उनके साथ लाकों की संख्या में सामाने लो गए तो फिर उन्हीं अस्पतालों में प्रोटेस्ट के कारण उनके डॉक्टर के प्रोटेस्ट के कारण पश्चिम बंगाल में इतनी मौत हो रही है पहले क्या लापरवाही नहीं होती थी जो प्राइवेट होस्पीटल है उनके डॉक्टर काम नहीं कर रहे हैं या फिर काम पर जाने के बाद भी क्या प्रोटेस्ट के लिए समय नहीं दिया जा सकता क्या यहां पर हिंदुस्तान के अंदर प्रोटेस्ट करना शांती पून तरीके से कोई अपराद है यह सवाल सुप्रिम कोट में भी उठा क्योंकि तुशार महताने भी कई बाते कही और सीबी आई के तरब से भी कुछ और ने खुलासे किये गए सीबी आई ने साब तोर पर कहा कि देखिए जो पश्चिम बंगाल का यह मामला है वो सरकार की लापरवाही का एक नमूना पेश करता है आप इसके एफाई आर की कौपी देखिए रेप मडर हुआ उसके बाद लापरवाही पुलिस की इतनी थी कि 14 गंटा लग गया एफाई आर लाउंच करने में 14 गंटे का समय लग गया उसके बाद वहाँ पर जो एविडेंस से उसके साथ छेड़ शाड़ की गई और इस 14 गंटे के बाद जो पुलिस ने एफाई आर दर्ज किया तो इस 14 गंटे के बीच में क्या हुआ क्यों पुलिस न इतना समय लिया और अगर पुलिस ने समय लिया बाद में सरकार को ये पता चला कि इन पुलिस वालों ने किसी न किसी से मिली भगत जाहे जो हो सरकार के कुछ मंत्री हो सकते हैं बड़े करप्सन के मामले इस उस्पीटल के अंदर आ रहे हैं उससे जुड़े हुए कुछ ल योगी पकड़े गए क्यों क्योंकि वो डाक्टरों से वसूली कर रहे थे और डाक्टर ने कंप्लेन किया दो लोग गिरफतार हुए क्योंकि अभी ऐसा मामला है जिसके कारण डाक्टरों की सुरक्षा के लिए पश्चिम बंगाल की सरकार वहां पर ममता बनर जी चाहती है कि कम से कम लोगों को ये पता चले कि टीमसी के लोगों को भी गिरफतार किया जा रहा है हमारे नेता कारिकरता को भी छोड़ा नहीं जा रहा है क्योंकि यही अवधारना पूरे पस्चिम बंगाल में है ये perception create हो गया है कि ममता बनर जी ने अभी तक बहुत कुछ छिपाया है कमिशनर के खिलाप ये लोग कारवाई करने की बात कर रहे हैं गवर्नर सिवी आनंदा बोस ने कहा emergency cabinet meeting बुलाओ और आप लोगे तै करो कि कॉलकता पुलिस का commissioner अब तक क्यों कुछ नहीं कर पाया और अगर नहीं कर पाया तो आप उसके खिलाप कारवाई क्यों नहीं किये पुलिस की लापरवाई का मतलब होता है कि पुलिस के सबसे बड़े अधिकारी जो आला अधिकारी है उसने कहीं न कहीं लापरवाई की है और इस आधार पर उसके खिलाप तो कारवाई होनी चाहिए अभी जो पश्चिम बंगाल में ममता बनर जी की पाटी के अंदर ही विद्रो चल रहा है वो इसी बात को लेकर है कि देखिए जवार सरकार ने रिजिगने संदिया तो उसने जो लेटर लिखा उन्होंने साथ तोर पर कहा कि ममता बनर जी ने कारवाई करने में लापरवाही की ऐसी घटना हुई है ये तो घटना कहीं भी हो सकती है देखिए खामियाजा तो भूगतना पड़ेगा क्योंकि जस्टिस चंदरचूर जो सीजे आई हैं और जस्टिस पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिस्रा इन तीनों के बेंच सुनवाई कर रही है जस्टिस चंदरचूर ने को ये कहा गया CBI के तरफ से भी और सिंट्रल गोवर्मेंट के तरफ से दो दिन पहले एक एफिडिमिट दिया गया था उसमें कहा गया था कि देखिए ये जो कोलकता में आप कहते हैं डाक्टरों की सुरक्षा CBI को वहाँ पर एविडेंस की सुरक्षा चाहिए तो इसके लिए सुप्रिम कोट नहीं कहा था कि पारेमलेटरी फोसेस बेजो लेकिन जब हम CISF को भेजे वहाँ तो ममता बनरजी की सरकार उसे हॉस्पीटल के इर्द गिर्द जाने नहीं दे रही है और इसलिए सुप्रिम कोट में CGI चंदचूर ने सीधे तोर पर कहा कि CISF के जबान हॉस्पीटल के अंदर जाएंगे और इमर्जेंसी वाले रूम के आसपास भी रहेंगे ICU के बाहर भी रहेंगे हर जगह सुरक्षा मुहया कराना चाहिए क्योंकि पश्चिम बंगाल की सरकार की पुलिस के उपर भरोसाब लोगों का नहीं रहा है जब तक paramilitary forces को नहीं देखते तब तक उनको लगता है कि ये पश्चिम बंगाल की पुलिस है ये कुछ भी कर सकती है हमारे साथ दुरुवेभार भी कर सकती है एक के बाद एक नए खुलासे हुए इस मामले में और हर खुलासा ये बताता रहा कि कैसे ममता बनर्जी ने इस पूरे मामले को शांत करने के लिए इस पूरे मामले को ढपने के लिए तरह तरह की तरकीवे निकाली ममता बनर्जी की सरकार ने सारे तरकीवे अपना लिए कि किसी तरीके से इस पूरे मामले को कमजोर कर दिया जाए लेकिन ये मामला बढ़ता गया और प्रोटेस्ट लग इन्हों ने इए सोच लिया, पहले से हिमान लिया, कि ये प्रोटेस्ट दो-चार दिन चलेगा और दो-चार दिन के बाद बंद हो जाएगा, हम अपने तरीके से वैसे ही काम करते रहेंगे, क्योंकि T.M.C. के अंदर जो सवाल उठ रहा है, अभी जो TMC के सांसद रज्ज सभा सांसद जवाज सरकार ने दिया उन्होंने पार चटर जी का भी नाम लिया कि ये करपसन इतना ज़्यादा TMC के अंदर फैल गया है कि अच्छे लोगों के लिए हाँ जगह नहीं है जो सोच रहे हैं कि TMC में रहकर हम बंगाल के लिए कुछ कर पाएंगे ये संभव नहीं है यानि कि ममता बनर्जी चारों तरफ से घिरी नजर आ रही है सुप्रिम कोट में उनकी तरकीब यही रही कि कैसे भी सुप्रिम कोट से एक आदेश आ जाए कि वहाँ पर डाक्टरों का जुनियर डाक्टरों का काम पर वापस जाना और फिर प्रोटेस्ट को रुकवा दिया जाए हाला कि सुप्रिम कोट में बात कही गई सीजिया इस चंदरचूर ने भी कहा कि जुनियर डाक्टर को भी काम पर वापस आना चाहिए अगर काम पर वापस आते हैं तो सरकार कोई पिछले कामों के लिए यानि कि इतने दिन तक वो जो काम पर वापस नहीं गए वो हरताल करते रहे प्रोटेस्ट करते रहे उसके लिए कारवाई नहीं करेगी लेकिन आगे भी वो प्रोटेस्ट करते रहते हैं तो सरकार अपने तरीके से कारवाई कर सकती है लेकिन यहां protest करना और काम पर वापस जाना दोनों में बड़ा अंतर है अगर कोई काम पर वापस जाता है आट गंटे की duty होती है आट गंटे की duty के बाद जैसे reclaim of night किया गया रात में परदर्सन करना duty के बाद परदर्सन करना और junior doctor जो हरताल पर हैं वह अपनी सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं इस बात के लिए सिर्फ नहीं कर रहे हैं कि जो हो गया उसमें न्याय कैसे मिलेगा जो हो गया उसके न्याय के लिए तो CBI अपना पुर्जोर कोशिस कर रही है नए नए सबूत इकठा कर रही है हर बार सुप्रिम कोट में ये सबूत दे रही है और अगले Tuesday तक फिर से स्टेटस रिपोर्ट देने के लिए CBI को सुप्रिम कोट ने कहा है कि अगले Tuesday तक आप स्टेटस रिपोर्ट दीजिए एक सब्ता के भीतर और एक सब्ता के भीतर कुछ नई चीजे जो CBI के हाथ लगेगी उसके बारे में वो बताएंगे लेकिन अब इन लोगो को डर है कि हमें सुरक्षा कौन देगा क्योंकि पश्चिम बंगाल की सरकार के उपर भरोसा नहीं है ममता बनर्जी के उपर भरोसा नहीं है तो यह लोग मांग कर रहे हैं कि या तो Central Forces हर हौस्पीटल में तैनात हो जिसके लिए किंदर सरकार ने जो CISF के जवानों को भेज उस पर रोक लगाय हुए है ममता बनर्जी जी से सुप्रिम कोट ने सीधे तोर पर कहा कि आप इस पर रोक नहीं लगा सकती आपको चाहिए कि हर जगह पर सुरक्षा की विवस्था की जाए क्योंकि यह प्रोटेश जो हो रहा है यह सुरक्षा के मसले पर है कि वविस्थ मे ऐसी कोई घटना ना हो और इसी बात को लेकर सुप्रिम कोट में जो बहस हुई उसमें सीधे तोर पर तीनों जज़ों ने ममता मनर्जी को कटगरे में खड़ा कर दिया है कि अब अगर आपको जनता का बिश्वास नहीं है अगर आपको वहाँ पर काम करने वाले इंपलाई का बिश्वास नहीं है अगर आपके उपर वहाँ के करमचारियों का बिश्वास नहीं है तो आप संकेत यही है कि कुर्सी छोड़ कर बाहर चले आओ आओ आप लीडर सीप चेंज करो क्योंकि सुप्रीम कोट ने ये संकेत बार बार दिया है कि अगर जनता का भरोसा किसी सर सरकार के उपर तूट गई है तो वो सरकार उन जनता के भरोसे को तभी फिर से बहाल कर सकती है जबकि लीडर्शिप में चेंजेज हो यानि की CM बदल जाए नया CM हो सकता है कि लोग ये मानने के लिए तयार हो जाएं कि पुराने CM ने जो गलत किया उसको नए CM किसी तरह से सु करवाई नहीं कर रही है अभी तक पुलिस कमिशनर को बर्खास नहीं किया गया अभी तक जितने ED ने सबूत इकठे किये अब जो की संदीब घोस के घर पर भी ED के च्छापे मारी हुई नया बंगला फार्म हाउस जब्त हुआ है उस मामले में भी ममता बनर जी एक बार भी नहीं कह रही है कि हम सारे करप्ट अधिकारियों एक खिलाब कारवाई करेंगे करक्षन पर अब हमारी टीम जो है जो पाश्चिम बंगाल का इंटी करक्षन ब्यूरो है वो भी नजर रखे हुए है यानि कि पूरी तरीके से पाश्चिम बंगाल में अरजक्ता का महौल हो गया है लोगों का विश्वास तूट चुका है पश्चिम बंगाल की सरकार पर अगर ममता बनर जी इस्तिफा नहीं देती है तो वहां ये प्रोटेस्ट ये हंगामा चलता रहेगा और अगर उनको अपनी पाटी बचानी है तो इस्तिफा दे पाटी तोड़नी है तो कूरसी स चिपके रहें चुलिए इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो कॉलकाता रेप कान में डॉक्टर बिट्या की इनसाफ के लिए जो लड़ाई जारी है वो आगे भी जारी रहेगी और यहां पर सुप्रिम कोर्ट से ममता सरकार को फिलाल राहत मिल